गुड मॉर्निंग बच्चों। बच्चों, पिछले वीडियो में हम लोगों ने वाक्य संबंधी अशुद्धियों को भाग चार में देखा था, ठीक है ना? सर्वनाम संबंधी अशुद्धियों तक देखा था हम लोग ने भाग चार में। लेकिन अब हम लोग आज भाग पाँच में, ठीक है, भाग पाँच में क्या देखेंगे? विशेषण संबंधी अशुद्धियों को देखेंगे। किसमें देखेंगे? भाग पाँच में विशेषण संबंधी अशुद्धियाँ देखेंगे, ठीक है? तो भाग पाँच में विशेषण संबंधी अशुद्धियाँ कैसे हैं देखें। लिखे, लिखा है, विशेषण विशेष के लिंग तथा वचन के अनुरूप होना चाहिए। विशेषण विशेष के लिंग वचन के अनुरूप होना चाहिए। जो विशेषण विशेष के अनुरूप नहीं होते वे अशुद्ध माने जाते हैं। विशेषणों के अनुपयुक्त तथा अनावश्यक प्रयोग से भी वाक्य अशुद्ध हो जाता है, ठीक है ना? जैसे हम लोग यहाँ देख रहे हैं वाक्य को, काला लड़की पढ़ रही है, ठीक है ना? कौन सी लड़की पढ़ रही है? काला लड़की। ये लिंग क्या है? स्त्रीलिंग। लड़की क्या है? स्त्रीलिंग को दिखाया जा रहा है। और लेकिन काला शब्द क्या है? पुल्लिंग को दिखाया जा रहा है। तो इस कारण क्या हो गया है? ये वाक्य अशुद्ध हो गया है। तो लेकिन शुद्ध वाक्य क्या होगा? काली लड़की पढ़ रही है, ठीक है। दूसरा है वह तेज बुद्धि है, तो वह तेज बुद्धि नहीं होगा, जबकि क्या होगा सही वाक्य? वह कुशाग्र बुद्धि है, ठीक है ना? क्या है? वह कुशाग्र बुद्धि है। जैसे यहाँ अंतिम वाला देखें, यहाँ पे आशीष आठ कक्षा में पढ़ता है। आशीष कौन सी कक्षा में पढ़ता है? आठ कक्षा लिखा है, जबकि शुद्ध वाक्य क्या होगा? आशीष आठवीं कक्षा में पढ़ता है, ठीक है। ये क्या हो गया था बच्चों? विशेषण संबंधी अशुद्धियां। अब हम लोग अगला देखेंगे क्रिया संबंधी अशुद्धियां। क्रिया पदों के अनुपयुक्त, अनावश्यकता, अनावश्यक तथा आवश्यकता के समय प्रयोग न करने से क्रिया संबंधी अशुद्धियां होती हैं। जैसे क्या है? तुम जल्दी से कपड़े डाल लो, तो ये क्या है? अशुद्ध शब्द वाक्य है। लेकिन शुद्ध वाक्य क्या है? तुम जल्दी से कपड़े पहन लो। दूसरा है, लड़के अध्यापिका को प्रश्न करते हैं।
तो क्या है ये? अशुद्ध वाक्य है, क्योंकि शुद्ध वाक्य क्या है? लड़के अध्यापिका से। यहाँ पे को नहीं आएगा बच्चों, बल्कि क्या आएगा? से। लड़के अध्यापिका से प्रश्न पूछते हैं, ठीक है। तुम अपने जूते निकाल दो। नंबर फोर देखिए, तुम अपने जूते निकाल दो, लेकिन सही वाक्य क्या है? तुम अपने जूते उतार दो, ठीक है। अब इसका अंतिम वाक्य हम लोग देखेंगे, मैं रात को कंबल पहनकर सोता हूँ। कंबल पहनकर, पहनकर ये यहाँ पर गलत शब्द आ रहा है, तो यहाँ पर सही वाक्य क्या होगा बच्चों? मैं रात को कंबल ओढ़ कर सोता हूँ, ठीक है ना। क्या आएगा? ओढ़ कर। पहनकर यहाँ गलत है, ओढ़ कर यहाँ पे सही है, तो क्या हो गया? ये सही हो गया। ये वाला वाक्य क्या है? सही है, मैं रात को कंबल ओढ़कर सोता हूँ, ठीक है। अगला है हम लोगों का बच्चों क्रिया विशेषण संबंधी अशुद्धियाँ। क्रिया विशेषण के अनावश्यक, अशुद्ध तथा अनियमित प्रयोग से भी अशुद्धियाँ होती हैं। जैसे अशुद्ध वाक्य क्या है? जैसा करोगे उतना भरोगे। लेकिन शुद्ध वाक्य क्या है इसका? जैसा करोगे वैसा भरोगे, ठीक है। तीसरा देखें इसका, वह बहुत बड़ा चालाक है। लेकिन शुद्ध वाक्य क्या है इसका? वह बहुत चालाक है, ठीक। पांचवा देखें इसका, तुम्हें यह कार्य स्वभाव के अनुसार करना चाहिए। तो इसका शुद्ध वाक्य क्या है? तुम्हें यह कार्य स्वभाव के अनुरूप करना चाहिए। क्या करना चाहिए? तुम्हें यह कार्य स्वभाव के अनुरूप करना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पर हम लोग आगे देखेंगे कारकीय परसर्गों संबंधी अशुद्धियाँ, ठीक है। यदि वाक्य में उचित परसर्गों का प्रयोग ना किया जाए तो वाक्य अशुद्ध हो जाता है, ठीक है ना। तो बच्चों यहाँ परसर्ग क्या होता है देख लें जरा हम लोग। परसर्ग वह होता है, वह शब्द जो किसी शब्द के बाद जोड़ा जाए परसर्ग कहलाता है। या उसको दूसरी तरह तरह से देख लें, शब्दों के साथ जुड़कर अर्थपूर्ण वाक्य बनाते हैं उसे हम लोग क्या कहते हैं? परसर्ग कहते हैं, ठीक है। तो इसका पहला देखिए, पहला अशुद्ध वाक्य क्या है? रोहित ने पढ़ता है। तो रोहित ने, ये ने शब्द से वाक्य क्या हो गया? गलत हो गया है, अशुद्ध हो गया। जबकि शुद्ध वाक्य क्या है? रोहित पढ़ता है।
स्टेशन में गाड़ी आ गई। अब यहाँ पे जो में शब्द लग गया है, इससे पूरा वाक्य क्या हो गया है? अशुद्ध हो गया है। जबकि शुद्ध वाक्य क्या है? स्टेशन पर स्टेशन पर गाड़ी आ गई। ठीक है? जैसे वह पानी पर कूद पड़ा तो पानी पर पर शब्द से ये वाक्य में अशुद्धि आ गई है, लेकिन यहाँ पे वह पानी में आएगा, ठीक है? वह पानी में कूद पड़ा, ठीक है ना? अब यहाँ पर देख लें छठा हम लोग देखते हैं, छठा वाला उदाहरण देखिए, सोनिया के पेट पर दर्द है तो किसी के पेट पर दर्द नहीं होता है, पेट पर नहीं होता है तो इसका सही शब्द वाक्य क्या है? सोनिया के पेट में पेट में दर्द होता है, पेट पर दर्द नहीं होता है, ठीक है ना? इसका दसवां वाक्य देखिए, कॉपी में लिखो, कॉपी में नहीं लिखते हैं बल्कि कॉपी पर लिखते हैं, ठीक है, कॉपी पर। चलिए इसका अंतिम पार्ट में आ गए हैं हम लोग, अंतिम देखते हैं इसका क्या है, मुहावरों संबंधी अशुद्धियाँ, ठीक है। मुहावरों का प्रयोग वाक्य को आकर्षक तथा प्रभावशाली बनाने के लिए किया जाता है, लेकिन इसके गलत प्रयोग से वाक्य अशुद्ध हो जाता है। जैसे देखें जरा हम लोग, वाक्य पहला है, चोर सिपाही को देखकर नौ दो ग्यारह हो गए। तो इसका शुद्ध वाक्य क्या है? चोर सिपाही को देखकर नौ दो ग्यारह हो गए, ठीक है। क्या था पहला? चोर सिपाही को देखकर नौ दो ग्यारह हो लिए, लेकिन शुद्ध क्या है? चोर सिपाही को देखकर नौ दो ग्यारह हो गए, ठीक है। उसी तरह दूसरा है, तुमने शत्रुओं को लोहे के चने दबवाए। चने दबवाते नहीं है, है ना, लेकिन शुद्ध क्या है? तुमने शत्रुओं को लोहे के चने चबवाए, चबवाए, चने चबाते हैं हम लोग, दबाते नहीं हैं, ठीक है ना। उसी तरह देखें जरा हम लोग तीसरा, पुलिस को देखते ही सेठ के चेहरे पर हवाइयाँ दौड़ने लगी। तो इसका सही वाक्य क्या है? पुलिस को देखते ही सेठ के चेहरे पर हवाइयाँ उड़ने लगी, दौड़ने नहीं लगी बल्कि उड़ने लगी, ठीक है ना।
चलिए, अब यहाँ पर हम लोग आठवां वाक्य देखेंगे। देखिए, अमीर लोग गरीबों का गला घोंट रहे हैं। ठीक तो इसका सही वाक्य क्या है? अमीर लोग गरीबों का गला काट रहे हैं। ठीक है ना बच्चों? ये आपका क्या है? वाक्यों संबंधी अशुद्धियाँ यहाँ पर क्या होती हैं? समाप्त होती हैं। अब मैं आपको वाक्यों संबंधी अशुद्धियों का क्या दूँगी? होमवर्क दूँगी। जिस तरह से मैंने शब्द संबंधी अशुद्धियों का होमवर्क दिया था, उसी तरह वाक्यों संबंधी अशुद्धियाँ का होमवर्क दूँगी, जिसको आपको क्या करना है, अपनी ग्रामर की कॉपी में लिखेंगे, ठीक है ना? Class ninth and tenth subject Hindi language, topic है अशुद्धि शोधन, भाग चार और पाँच का गृह कार्य, ठीक है? निम्नलिखित वाक्य शुद्ध करके लिखिए। जो नीचे वाक्य दिए गए हैं उनको क्या करना है, शुद्ध करके लिखना है। पहला है, मेरा भाई छठी कक्षा में पढ़ती है। दूसरा है, गाय खेत में चर रहा है। तीसरा है, मीता ने बहुत पैसा खर्चा किया। फिर है, मंदिर में सबने हाथ जोड़ा। फिर अगला है, कृपया हमारे यहाँ आने की कृपा करें। अगला है, मैं गुनगुने गर्म पानी से नहाता हूँ। फिर है, पत्र यह किसने लिखा? एक फूलों की माला ला दो। बेफिजूल मत बोलो। चोर के हाथों में बेड़ियां थीं। अगला है, मेरे को पढ़ना है। फिर है, वे अच्छा आदमी नहीं है। काला लड़की पढ़ रही है। आशीष आठ कक्षा में पढ़ता है। तुम अपने जूते निकाल दो। मैं रात को कंबल पहनकर सोता हूँ। जैसा करोगे उतना भरोगे। फिर है, वह बहुत बड़ा चालाक है। रोहित ने पढ़ता है। स्टेशन में गाड़ी आ गई है। चोर सिपाही को देखकर नौ दो ग्यारह हो लिए। फिर लास्ट है, राजा ने दुश्मन को, दुश्मन का सिर तलवार से उड़ा दिया। ठीक है बच्चों, ये टोटल आपके ट्वेंटी टू वाक्य हैं। इन सारे वाक्यों को शुद्ध करके आप लोगों को अपनी कॉपी में, व्याकरण की कॉपी में लिखना है। ठीक है, धन्यवाद।